अब जो इस लेक्चर के अंदर मेन चीज़ हम डील करने वाले हैं that is called number theory. Number theory की ब्रांच को हम थोड़ा सा स्टडी करेंगे because we need to know कि जिन नंबर्स के साथ हम Data Science या math, अ, मशीन लर्निंग के अंदर डील करने वाले हैं वो नंबर्स है क्या और उन नंबर्स को क्या कहा जाता है। एक लिखा हुआ है, इसको सिर्फ एक बोला जाता है या इसके कोई और नाम भी हैं? और जब वही एक तीन पाँच सात नौ के साथ आता है तो उसे क्यों हम ताक बोलते हैं, और जो जुफ्त अदाद होते हैं उन्हें हम क्यों जुफ्त बोलते हैं, उसकी रीजनिंग क्या होती है, ये सब कुछ देखने वाले हैं हम number theory के लेक्चर्स के अंदर। अब ये अपनी मैं स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ और number theory को और भी डिटेल में हम पढ़ते हैं। Number theory की डेफिनेशन आपके सामने मैं लाता हूँ पहले, फिर हम आगे मूव करते हैं। ये हमारे पास डेफिनेशन है जी number theory की। So number theory is a branch of mathematics, जो मैंने पहले भी आपको बता दिया, which helps to study this set of, जो स्टडी करती है set of positive whole numbers. Whole numbers क्या होते हैं? जो पूरे नंबर हों, यानी कि टूटे हुए नंबर ना हों, पूरे number, whole numbers. Whole numbers कौन से होते हैं? ऐसे नंबर जो डेसिमल पॉइंट्स में ना हों, यानी कि पूरे हों, एक हो दो हो, इसके बीच वाले नंबर्स नहीं, पूरे numbers. Set positive whole numbers से वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स जो हो सकते हैं, which are also called natural numbers या set of natural numbers. Whole numbers भी कहते हैं इनको, हम नेचुरल नंबर्स भी बोलते हैं, सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स। तो या तो होल नंबर्स हों या सेट ऑफ नेचुरल नंबर हों, इनको हम स्टडी करते हैं। और समटाइम्स इन्हीं को हम हायर अरिथमेटिक्स भी बोलते हैं, हायर अरिथमेटिक। लेकिन बेसिकली मैं होल और नेचुरल नंबर के साथ वोट अपनी लेके जाता हूँ। अब number theory के अंदर आप डिफरेंट किस्म की टाइप्स को भी पढ़ते हैं। कौन-कौन सी टाइप्स होती हैं number theory के अंदर? अगर आप गौर करें, नंबर्स जो हैं ये डिफरेंट टाइप्स के अंदर क्लासीफाई किए जाते हैं, नंबर्स एंड देयर क्लासेस। ठीक है, सबसे पहले आ जाते हैं O double D, odd numbers. आपको भी पता है, अब ये सभी को बताना ज़रूरी नहीं है कि ऑड नंबर क्या होते हैं, लेकिन देयर आर फ्यू पीपल जिनको ऑड नंबर्स का नहीं पता। वो नंबर जो दो पे डिवाइड ना हो, ठीक है। या अगर चलो मैं प्योर mathematics की जुबान के अंदर बोलूं, वो नंबर जो दो पे डिवाइड होने के बाद अपना रिमाइंडर कोई छोड़ दें, ठीक है। यानी कि जब हम प्रोग्रामिंग लिखते हैं तो मैं ये बात करता हूं कि ऐसा नंबर, कोई भी नंबर हो, अब चल पड़ी है बात एक्स से, एक्स मतलब कोई भी नंबर, कोई भी नंबर, एक्स की जगह पे आप दो लिख सकते हैं, चार लिख सकते हैं, पांच लिख सकते हैं, मैनी नंबर्स। लेकिन ऐसा नंबर जो जब दो पे डिवाइड किया जाए, when we divide that by two, doesn't give us a remainder जिसका रिमाइंडर not equal to zero हो, यानी कि वो रिमाइंडर जो है वो ज़ीरो ना आए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं चार को दो पे डिवाइड करता हूँ, दो दो बार चार, रिमाइंडर हमारे पास ज़ीरो आ जाता है, यानी कि कुछ नहीं बचा यहाँ पे रिमाइंडर में। सो, इस तरीके से हमने जब किसी चीज़ को डिवाइड करते हैं उनको ऑड नंबर बोलते हैं। और बच्चों के लिए जो साथ में आपके देख रहे हैं, इस वजह से मैं थोड़ी सी डेफिनेशन को थोड़ा बढ़ा देता हूँ, इनको बोलते हैं ऑड नंबर्स। अगला चलते हैं जी हम, ऑड के बाद हमारे आते हैं इवन नंबर्स। ये ऑड का उल्टा है, यानी कि दो, चार, छः, आठ, दस, जब ये दो पे डिवाइड हों इनका रिमाइंडर जो है हमारे पास ज़ीरो आ जाए। ये परसेंट का साइन आपको लग रहा है लेकिन कोडिंग में से रिमाइंडर बोलते हैं, तो मैं इसको काट के यहाँ पे रिमाइंडर बोल देता हूँ, यानी कि डिवाइड होने के बाद जो अमाउंट आपके पास आती है रिमाइंडर, जिसका ज़ीरो हो जाए, तो इसको बोलते हैं हम इवन नंबर्स। फिर हमारे पास आते हैं ऐसे नंबर्स, यानी कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ, अगर मैं यहाँ पे नंबर्स कुछ लिखूं आप मुझे बताएंगे इनका नाम क्या है? चार, नौ, सोलह, पच्चीस, हाँ जी आई को समझ, छत्तीस, उनचास, चौंसठ, इक्यासी और सौ। इनको हम क्या बोलते हैं? अगर आप गौर करें तो दो का स्क्वायर है चार, तीन का स्क्वायर है नौ, चार का स्क्वायर है सोलह, पाँच का स्क्वायर है पच्चीस, छः का स्क्वायर है छत्तीस, सात का स्क्वायर है उनचास, आठ का स्क्वायर है चौंसठ, नौ का स्क्वायर है इक्यासी एंड दस का स्क्वायर है सौ। तो इनको हम क्या बोलेंगे? स्क्वायर नंबर्स। समझ आई बात की? बड़ा आसान है, ठीक है। फिर इसी तरीके से अगले हमारे पास क्या आते हैं, those numbers are आठ, सत्ताईस और let's say चौंसठ एंड सो ऑन। अगर आप गौर करें दो का क्यूब है, तीन का क्यूब है, चार का क्यूब है, तो इनको हम बोलते हैं क्यूब नंबर्स।
आप देख रहे हैं ना, हम नंबर्स को डिफरेंट नाम दे रहे हैं। अब अगर आप गौर करें तो हमारे पास जो आठ है ये क्यूब नंबर भी है और ये जुफ्त यानी कि हमारे पास इवन नंबर भी है। तो अगर मैं इसको बोलूं कि यार ये तो ऑड नंबर था, सॉरी इवन नंबर था, यहाँ पे क्या कर रहा है बिकॉज ऑफ द रिलेशन, तो सेट ऑफ दोज नंबर्स जिनमें हमें कोई पैटर्न नज़र आ रहा हो। अगर आप गौर करें हम ये चीज़ जो देख रहे हैं ये पैटर्न की बेस पे देख रहे हैं, ये हमें पैटर्न्स नज़र आ रहे हैं पूरे सेट ऑफ नंबर्स के अंदर, ठीक है। सेट ऑफ स्क्वायर नंबर है ये, सेट मतलब ये सारी की सारी चीज़ें इस सेट यानी कि एक जत्था बोल सकते हैं, झुरमट बोल सकते हैं, या आपके पास एक पैक बोल सकते हैं जो हमारे पास नंबर्स का है। और यहाँ पे हमारे पास जो नंबर का एक पैक है इसके अंदर जो पैटर्न हमें नज़र आ रहा है वो क्यूब का नज़र आ रहा है, यहाँ पे स्क्वायर का आ रहा है। ये पैटर्न की बेस पे इनके नंबर्स हैं। तो हम Data Science में यही काम नहीं करते, we find the patterns inside data या फ्रॉम डेटा। अगर हम mathematics में इसकी बात करें तो पैटर्न्स की बेस पे इनके नाम दिए जाते हैं, ठीक है। हम क्या करते हैं, जब बहुत ज़्यादा डेटा हो जाए जिसमें ऑड नंबर्स भी हों, इवन भी हों, स्क्वायर नंबर्स भी हों, क्यूब नंबर्स भी हों, उतने लेवल की जब हम इनसाइट निकालते हैं तो हम उसका नाम नहीं रखते कि ये फलां नंबर हो गया, हम उसको एक रिपोर्ट के अंदर लग, लगाते हैं और उस रिपोर्ट को हम बोलते हैं कि ये रिपोर्ट आपको हेल्प कर सकती है डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग में, ठीक है। So this is how you can relate mathematics to data science. Data is very important. ये जो सेट ऑफ नंबर्स हैं यही तो डेटा है। अब यहीं पे मैं आपको डेफिनेशंस भी बताने लगा हूं कि set of numbers is equal to data, ठीक है। एक पार्ट जो डेफिनेशन का है, डेटा क्या होता है, सेट ऑफ नंबर्स, ये होता है डेटा, ठीक है। लेकिन नंबर्स के अलावा भी डेटा के अंदर काफ़ी चीज़ें होती हैं, but for now you will keep in mind कि ये सेट ऑफ नंबर। फिर हमारे पास आते हैं जनाब प्राइम नंबर्स। प्राइम नंबर्स, ये नंबर्स कौन से नंबर होते हैं मैं आपको लिख के दिखाता हूं, आपने मुझे बताना है कि इसका पैटर्न क्या बन रहा है। दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस तेईस। अगर आप गौर करें ना, इनका नाम जो है प्राइम नंबर किसी वजह से पड़ा है। हाँ जी, किस वजह से पड़ा है इनका नाम प्राइम नंबर?
प्राइम नंबर को हम प्राइम नंबर क्यों कहते हैं? क्योंकि ये अपने अलावा किसी और पे डिवाइड नहीं हो सकते, यानी कि जब आप डिवाइड करते हैं तो अपने अलावा किसी और पे ये डिवाइड नहीं होते। आप करके देख लें। And now I am waiting for your prime number की अंडरस्टैंडिंग, क्या आप प्राइम नंबर को कैसे देखते हैं? जी चलें, मैं आपको एक कंफ्यूजन आपकी दूर कर देता हूं यहीं पे कि प्राइम नंबर्स वो वाले नंबर होते हैं जो एक से बड़े होते हैं, यानी कि these number should be more than या ग्रेटर देन वन। वन प्राइम नंबर में नहीं आएगा, पहली चीज तो ये, इससे बड़े होंगे। और ऐसे नंबर जो सिर्फ अपने आप पे डिवाइड हों या सिर्फ वन पे डिवाइड हों, ठीक है, तो इनको हम प्राइम नंबर्स बोलते हैं। और इनका स्मॉलेस्ट नंबर जो है वो टू है, यानी कि अगर कहीं पे वन लिखा आ जाए तो आप इसको प्राइम नंबर नहीं बोलेंगे। So this is what you should know कि आपके पास किस तरीके से प्राइम नंबर्स जो आते हैं। और बिलीव मी, ये प्राइम नंबर्स जो हैं ये Data Science के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है। रीज़न मैं आपको अभी बताता हूँ, क्योंकि जब आप प्राइम नंबर्स को डील कर रहे होते हैं ना, आपको पता होता है कि ये किसी और से अब डिवाइड हो ही नहीं सकते, यानी कि I have to report everything until now, इसके आगे मैं कुछ भी करता जाऊं कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। सो जब आप कहीं पे स्टक हो जाते हैं, there might be an issue due to the prime numbers, लेकिन इसको जब हम डिटेल में देखेंगे तो हमारे पास प्राइम नंबर फिर उस तरीके से आएंगे, ठीक है। ओके, अब चलते हैं हम अगली तीन डेफिनेशन, चार डेफिनेशन के ऊपर पहली है जी हमारे पास कंपोजिट नंबर्स। हाँ जी, जो नंबर एक से बड़ा हो और प्राइम ना हो, नॉट प्राइम नंबर्स, ठीक है, एक से बड़ा भी हो और प्राइम नंबर भी ना हो, उसको हम बोलते हैं कि वो हमारा कंपोजिट नंबर है। ठीक है, कंपोजिट। अब अगर आप गौर करें, एक भी, एक तो हमने लेना नहीं है, दो आ गया, वो यहीं पे आ गया, प्राइम नंबर है, तीन भी प्राइम नंबर है, तो ये हमारे स्टार्ट होंगे चार से। ठीक है, so we have four six eight nine ten and so on. ठीक है, ऐसा नंबर जो एक से बड़ा भी है और वो प्राइम नहीं है, ठीक है, not a prime number and greater than one, यानी कि ऐसे नंबर जो अपने अलावा एक पे भी डिवाइड होते हैं और किसी और पे भी डिवाइड होंगे, यानी कि ये दो पे भी डिवाइड हो सकता है, ये हमारे पास दो पे भी हो सकता है, तीन पे भी हो सकता है, ये हमारे पास दो पे भी हो सकता है, चार पे भी, ये तीन पे भी हो सकता है और सो ऑन। बाकी हमारे पास ये दो पे भी हो सकता है डिवाइड, पाँच पे भी हो सकता है। तो इस तरीके से जब जो एक नंबर डिफरेंट नंबर्स पे डिवाइड हो तो उसको हम कंपोजिट नंबर बोलते हैं। और कंपोजिट नंबर भी Data Science के अंदर इतने ही इंपॉर्टेंट हैं जितने हमारे पास प्राइम नंबर्स इंपॉर्टेंट हैं। आप खुद देखें कि जब हमने अरेज डिफाइन की थी, अरेज के अंदर हमारे पास कंपोजिट नंबर भी थे और प्राइम नंबर भी थे। So we have to be very careful whenever we are learning these number theories. ठीक है जी, अगला हमारे पास जो है वो है वन एंड थ्री। ये दो किस्में और हैं हमारे पास जो जानबूझ के मैंने आपको Data Science के अंदर यहाँ पे पढ़ाई हैं, अ, पढ़ानी है अभी। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न ये है कि आपके पास जब आप कोई चीज़ डिवाइड करते हैं, आपके पास पीछे रिमाइंडर, अगर कोई स्पेसिफिक रिमाइंडर बचे तो उसका भी फ़र्क पड़ता है डेटा के पैटर्न्स के ऊपर। और उनमें सबसे पहली जो चीज़ है वन मॉड्यूलो फोर, यानी कि numbers that are one more than the multiple of four. ऐसे नंबर जब आप उनका फोर का मल्टीपल देखें, यानी कि फोर पे वो मल्टीप्लाई करें तो वो नंबर बने, लेकिन साथ में वन मोर देन हो, ठीक है, एक नंबर उससे ज़्यादा हो। फॉर एग्जाम्पल चार चार बाय सोलह और एक उससे ज़्यादा हो, ठीक है, तो आप इसको बोल सकते हैं कि ये वन मॉड्यूलो फोर नंबर है।
इसी तरीके से हमारे पास थ्री मॉड्यूलो फोर क्या होगा, सिमिलरली जो हमारे पास चार ज़रब चार सोलह हो गया जमा तीन अगर हमारे पास आएगा तो ये हमारे पास होगा थ्री मॉड्यूलो फोर। तो हमारे पास इस तरह की काफ़ी और किस्में भी आएंगी मॉड्यूलो फोर की, जिस तरह हमने देखी है। तो ये हमारे पास इस तरीके से इंपॉर्टेंट होते हैं कि जब हम इनका मल्टीपल देखें, पीछे जो रिमाइंडर बचता है ना हमारे पास, वो अगर वन है तो हमारे पास क्या होगा, थ्री है तो क्या होगा, और वो मल्टीपल उसका मॉड्यूलो फोर का मतलब है कि फोर का मल्टीपल होना ज़रूरी है उसका। मिसाल के तौर पे फोर प्लस वन, तो ये हमारे पास क्या होगा, एक नंबर आएगा जिसका मतलब है five, and five is also one modulo four. अगर मैं फोर प्लस थ्री करूंगा which is seven, seven is also three modulo four. हमारे पास आप इसको इस तरीके से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। ठीक हो गया, यहां तक आपको समझ आ गई होगी। मैं साथ साथ आपकी चैट भी देख रहा हूं ताकि आपको अगर समझ आ रही है तो दैट्स ग्रेट। देन हमारे पास आते हैं ट्राई एंगुलर नंबर्स। ट्राई एंगुलर नंबर्स बहुत आसानी के साथ मैं आपको आज पहला math का लेक्चर पढ़ा रहा हूं number theory के ऊपर। ट्राई एंगुलर नंबर्स क्या होते हैं? हाँ जी, कोई बता सकता है? यहाँ पे चैट में आ रहा है कि आप दोबारा से बता दें वन मॉड्यूलो फोर क्या है। कोई भी ऐसा नंबर जो चार का मल्टीपल हो और बाद में उसमें एक ऐड कर दिया जाए। मिसाल के तौर पे ऐसा नंबर जो चार पे डिवाइड हो और उसमें जब हम एक ऐड करें या एक एक्स्ट्रा हो, उसको हम बोलते हैं वन मॉड्यूलो फोर। ये हमारे पास फोर प्लस वन है विच इज इक्वल टू फाइव, यानी कि जब हम इसको चार पे डिवाइड करते हैं तो हमारे पास पीछे इसका एक बचता है। फॉर एग्जाम्पल ये, ठीक है, तो अगर हम इस पे डिवाइड करें तो हमारे पास एक बचे। ये मैंने गलत तरीके से इसको काटा, ऐसे काटा नहीं जाता, मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल ये हमारे पास फोर प्लस वन है इज इक्वल टू फाइव, जब हम चार पे डिवाइड करें तो पीछे हमारे पास एक बचे, तो ये है वन मॉड्यूलो फोर नंबर।
और अगर तीन बच जाए तो ये थ्री मॉड्यूलो फोर है, ठीक है। सो तीन अगर बचेगा यानी कि चार जमा तीन, तो ये हमारे पास हो जाएगा सात। सात में आप देखते हैं कि चार पे डिवाइड होने के बाद पीछे तीन बचता है। सो मल्टीपल ऑफ फोर है। डिवाइड होने का मत-, मतलब ये नहीं कि बिल्कुल ही आपने डिवाइड करना, मल्टीपल ऑफ फोर होना। इसी तरीके से अगर यहाँ पे मैं चार मल्टीप्लाइड बाय चार रखूँ तो ये मेरे पास सोलह और एक सत्रह आ जाएगा। सत्रह डिवाइडेड बाय अगर आप चार करेंगे तो आपके पास फिर भी एक बचता है, क्योंकि चार चार बार सोलह और एक बचता है। इसी तरीके से चार दो बार आठ और एक नौ भी इसका है, और सो ऑन बाकी नंबर्स भी इसी तरीके से मॉड्यूलो नंबर चलते हैं। आपकी एक छोटी सी असाइनमेंट ये है कि आपने ट्राई एंगुलर नंबर्स को देखना है। मैं सिर्फ आपको इतना बता देता हूँ कि ऐसा नंबर जो ये वाली इक्वेशन के ऊपर पूरा उतर रहा हो डिवाइडेड बाय टू, ठीक है, यानी कि ऐसा नंबर जब इस इक्वेशन में पुट किया जाए तो हमारे पास वो इक्वल हो जाए, ठीक है। सो लेट्स सी कि वो कौन सा नंबर है। I am not saying anything else than that. आपने ट्राई एंगुलर नंबर्स को स्टडी करना है, क्योंकि छोटी सी असाइनमेंट तो आपकी भी होनी चाहिए ना। रीज़न ये है कि आप भी कुछ करें। सो ट्राई एंगुलर नंबर्स को आपने स्टडी करके आना है अच्छे तरीके से। एंड देन हमारे पास जो अगला है वो है परफेक्ट नंबर्स। परफेक्ट, परफेक्ट, वो अक्सर अगर टिकटॉक पे होता है ना परफेक्ट, वो वाला परफेक्ट आप लगा लें। हाँ जी, परफेक्ट नंबर, इसके ऊपर हम बात करते हैं और इसकी डेफिनेशन मैं आपके सामने रखता हूँ, क्योंकि हमें गोरों के तरीके से भी पढ़ना है साथ साथ, तो इस वजह से यहाँ पे हम देखते हैं अब कि परफेक्ट नंबर क्या है। पहली बात तो ये कि ये पॉजिटिव इंटीजर होगा, ठीक है, परफेक्ट नंबर एक पॉजिटिव इंटीजर होगा। A perfect number is a positive integer that is equal to the sum of its proper divisor, ठीक है, excluding the number itself. For example, 6 is a perfect number because its divisors are 1, 2 and 3. For example, अभी मैं आपको दिखाता हूं कि किस तरीके से अगर मैं कोई यहां पे नंबर लिखूं, ये एक पे भी डिवाइड हो रहा है, 6 को हम 2 पे भी डिवाइड कर सकते हैं, 2 3 बार 6, और 6 को हम 3 पे भी डिवाइड कर सकते हैं, 3 2 बार 6। अब अगर गौर करें 1 प्लस 2 प्लस 3 कितना होता है, 6। समझ आई बात की कि जब हम इसके डिवाइसर्स को जमा करें तो हमारे पास वो वाला नंबर खुद से बन जाता है।
तो ये हमारे पास होता है परफेक्ट नंबर, यानी कि ऐसा नंबर जब हम इनके डिवाइजर्स को जमा करते हैं तो ये हमारे पास एक परफेक्ट नंबर बन जाता है। मिसाल के तौर पे आपको एक मैं मिसाल देता हूँ, अ, दुनिया अगर आपको तोड़ने में लगी हुई है तो जो आपके छोटे-छोटे हिस्से बन रहे हैं अगर आप दोबारा से जोड़ लेना उनको तो आप दोबारा से परफेक्ट बन सकते हैं। सिंपल इज दैट। तो आप टूटने ना दें खुद को, कहने का यह मकसद था। ओके, तो हमारे पास कौन-कौन से नंबर हैं जी? इसमें छः भी है, अट्ठाईस भी है, चार सौ छियानवे भी है, and there are many other numbers, इक्कीस सौ छब्बीस, इक्यासी सौ छब्बीस भी है, and there are many other numbers, ठीक है। और ये बहुत रेयर नंबर होते हैं, यानी कि बहुत कम तादाद में पाए जाते हैं। लेकिन अगर आपके डेटा के पैटर्न के अंदर कोई परफेक्ट नंबर आ जाए ना, इसका मतलब कि वो डेटा आपको कुछ बताना चाह रहा है, ठीक है। तो एज ए डेटा साइंटिस्ट हमने उन चीज़ों को मद्देनज़र रखना होता है, ठीक है जी। फिर आगे हमारा एक और सीक्वेंस आती है नंबर की, जिसके बारे में हम पढ़ते हैं। अगर मेरे पास, बल्कि यहाँ से आपको डेफिनेशंस के थ्रू ही समझाता हूँ अगली भी, फिर हम इसको ड्रॉ करके देखते हैं क्योंकि आपको इस तरीके से ज़रा ज़्यादा समझ आ जाएगी। से फॉर एग्जांपल ये हमारे पास फाइबोनाची सीक्वेंस या फाइबोनाची नंबर इसको बोलते हैं। डबल सी को ची बोला जाता है, आपको पता होगा यार, गुच्ची, समझ रहे हैं ना बात, पता नहीं मैं स्पेलिंग गलत लिखे हूँ लेकिन something like that. Italian basically ये स्टाइल होता है। Fibonacci sequence is a series of numbers where the next number is found by the by adding up the two numbers before it. यानी कि जो पिछले दो नंबर हैं उनको मिला के अगला नंबर बन रहा हो। तो बेसिकली ये एक नंबर नहीं है, this is a sequence of number, sequence of numbers. For example दो, चार, छः, आठ, जिसको हम सेट बोल रहे थे, अब ये सीक्वेंस होगी तो उसको फिबोनाची नंबर्स बोलेंगे, यानी कि सीक्वेंस ऑफ नंबर्स कि जब उसका अगला नंबर जो है, यानी कि अगर मैं चार बना रहा हूं तो इसके पीछे मस्ट है दो और दो होना, समझ आई बात की? तो ये बनाता है चार, दो और दो चार। अब अगर मैं पिछले दो को जमा करूं चार और दो छः, इन दोनों को जमा करूं छः और चार दस, इन दोनों को जमा करूं चा-, दस और छः सोलह, इन दोनों को जमा करूं तो मेरे पास आ जाएं छब्बीस, इन दोनों को जमा करूं तो मेरे पास आ जाएं बयालीस। सो इसको बोलते हैं फिबोनाची सीक्वेंस। ये ऐसी सीक्वेंस होती है जिसके अंदर डिफरेंट पैटर्न पाए जाते हैं और इस सीक्वेंस की बेस पे हम इसको बोलते हैं कि अगर कोई सीक्वेंस हम ज़ीरो एंड वन से स्टार्ट करते हैं तो वो किस तरीके से चलेगी और बाकी किस तरीके से चलेंगे। And there are many other things, आप इसको स्टार्ट करके भी लेके जा सकते हैं। ये मैंने स्टार्ट की है दो से सीक्वेंस। आप अगर ज़ीरो से स्टार्ट करें और आप लिखें सीक्वेंस को तो ज़ीरो वन, ठीक है, वन और ज़ीरो वन, वन और one two, two and one three, three and two five, फिर इसी तरीके से आप इस पूरी सीक्वेंस को आगे ले चलेंगे, ठीक है, समझ आ गई। और ये, अ, नेचर के अंदर बहुत फ्रीक्वेंटली नज़र आते हैं हमें, और अगर आप गौर करें ना तो ये कुछ काइंड ऑफ लीनियर रिलेशनशिप भी बना रहे होते हैं। और नेचर के अंदर इस तरह की जो, अ, बेसिक फिबोनाची सीक्वेंसेस हैं वो बड़ी नज़र हमें आती हैं, और इसकी mathematics में बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस भी हैं। अब मिसाल मैं आपको देता हूँ, आपके पास कोई भी एक सीक्वेंस है, अगर अब मैं बात करने लगा हूँ थोड़ी सी साइंटिफिक लेवल पे, वो है कि आपके पास कोई स्टॉक मार्केट का एक स्टॉक चल रहा है, अगर वो कोई फिबोनाची नंबर बना रहा है या परफेक्ट नंबर पे आ गया या किसी और नंबर पे आ गया, you can actually predict the next number. से फॉर एग्जाम्पल, मैं एक मिसाल देता हूँ, आपके पास एक नंबर आया दो चार छः दस। अब अगर ये नंबर पिछले दस सालों में इसी तरीके से बढ़ रहा है, इसका मतलब है कि ये, ये बेसिकली फिबोनाची सीक्वेंस को फॉलो कर रहा है, तो आप लिटरली अगला नंबर प्रिडिक्ट कर सकते हैं सोलह, उससे अगला भी कर सकते हैं छब्बीस। सो you know कि कल को स्टॉक की मार्केट कितनी होने वाली है। I am just giving an example. और मशीन लर्निंग इसी तरह के पैटर्न्स को देख के ही आगे चलती है। तो यहाँ पे आपको number theory की समझ आ गई होगी। अब number theory के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें और किस तरीके से even and odd numbers, square number, divisibility rules कैसे चलते हैं, इनको हम इंशाल्लाह हमारे नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। होपफुली आपको ये पता लग गया होगा कि number theory बहुत इंपॉर्टेंट है, mathematics बहुत इंपॉर्टेंट है, and there are few assignments जो भी मैंने आपको दी थी, होपफुली आप उसको भी अच्छे तरीके से जो है अटैम्प्ट करेंगे। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ do it. ये फ्री कोर्स है, फ्री का मतलब ये है कि आपके ज़ुम्मे भी एक थोड़ी सी चीज़ बनती है यार, लाइक तो बनता है ना, वही वाली चीज़। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਮਿੰਨਤਾਂ ਪਾਉਣ ਲੱਗ ਜਾ, नहीं, ऐसा कोई <laughs> मामला नहीं है। If you don't want to like और सब्सक्राइब और share this thing, it's up to you, but I just wanted to say thank you for listening to me. और इंशाल्लाह ये अगले तीस दिन इस माह के और इंशाल्लाह अगले दस दिन भी इंशाल्लाह स्टैट और math के ऊपर मैं लगाने वाला हूँ। तो इन टोटल फोर्टी डेज़ के अंदर स्टैट और math इंशाल्लाह हम ऐसे ही पढ़ेंगे। बिल्कुल ज़ीरो से मैंने स्टार्ट किया and zerotomath, math के अंदर ही स्टैट आ रही है, जो आज का क्वेश्चन भी था हमारा, इसको हम देखेंगे। तो यहाँ पे मैं अपना जो लेक्चर है इसे रोकता हूँ।